Hello friends, welcome to our channel CSE Study. लिखेंगे, अगर वो कंडीशन ट्रू हो जाती है तो इफ़ में जो स्टेटमेंट लिखी हुई है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। अगर इफ़ वाली कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो क्या होगा, वो नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट पे मूव कर जाएगा। कुछ वैसा ही कंसेप्ट है if else statement का। क्या है वो कि if the given condition, कि जो भी हमने कंडीशन दी हुई है अगर वो कंडीशन तो ट्रू है तो क्या होगा, स्टेटमेंट नंबर वन एग्जीक्यूट होगी। अगर ये कंडीशन फॉल्स है, अदरवाइज कौन सी कंडीशन हमारे पास एग्जीक्यूट होगी, स्टेटमेंट नंबर टू एग्जीक्यूट होगा। सिंटैक्स देखते हैं इसका क्या है सिंटैक्स। इफ के अंदर हमने कंडीशन लिखी, कंडीशन के बाद हमने करली ब्रैकेट यूज किया और उसके अंदर स्टेटमेंट ब्लॉक लिखा। यहाँ पर हमने स्टेटमेंट वन इसलिए लिया है क्योंकि हमें else के पार्ट में भी स्टेटमेंट देते हैं हम और इफ में भी स्टेटमेंट देते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि else और इफ में सिर्फ एक एक लाइन की स्टेटमेंट हो, बहुत सारे नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स भी हो सकती हैं। अब इफ के अंदर कंडीशन है, कंडीशन के साथ क्या है, अगर ये वाला मेरे पास जो कंडीशन है ये ट्रू हो जाती है, ट्रू होने के बाद ये क्या जाएगी, स्टेटमेंट नंबर वन एग्जीक्यूट होगी। और अगर ये कंडीशन जो इफ के अंदर दी हुई है, अगर ये कंडीशन हमारी फॉल्स हो जाती है तो हमारे पास कौन से नंबर ऑफ लाइन एग्जीक्यूट होगी, स्टेटमेंट नंबर टू एग्जीक्यूट होगी। अब इसका हम फ्लो चार्ट देखते हैं कि किस वे से डेटा फ्लो कर रहा है इस प्रोग्राम में, इस कोड में। सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रोग्राम में हम एंट्री लेते हैं। एंट्री लेने के बाद किसके साथ इसका कॉम्बिनेशन होता है, ये किसके एग्जीक्यूट होने के बाद जब भी हम एंट्री ले लेते हैं प्रोग्राम में, तब उसके बाद हमें क्या मिलता है, कंडीशन मिलती है, इफ की कंडीशन मिलती है। अगर ये इफ की कंडीशन ट्रू हो जाती है तो कौन से वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, स्टेटमेंट नंबर वन एग्जीक्यूट होगा। अगर ये कंडीशन तो फॉल्स हो जाएगी तो क्या कंडीशन हमारे पास, कौन सी कंडीशन एग्जीक्यूट होगी, statement number two condition execute होगी। लेकिन चाहे या तो ट्रू में जाए तब कंडीशन जो भी स्टेटमेंट प्रिंट होनी है वो प्रिंट होगी, फॉल्स में जाए तब भी जो स्टेटमेंट प्रिंट होनी है वो स्टेटमेंट प्रिंट होगी। लास्ट में जाके वो कहाँ पे जाएगा, वो नेक्स्ट स्टेटमेंट पर उन दोनों ने ही पहुँचना है, चाहे आप फॉल्स में होकर जाओ चाहे आप ट्रू में होकर जाओ, बस बेस्ड किसके ऊपर है, ये कंडीशन के ऊपर कि कंडीशन ट्रू हो रही है या कंडीशन फॉल्स हो रही है। पर अगर इनके बाद कुछ भी स्टेटमेंट होगी तो वह एग्जीक्यूट होगी, उसके अंदर कोई कंडीशन नहीं लगी हुई है कि आप ट्रू पे जा रहे हो तो अभी फॉल्स होगी या फिर जो भी होगा, दोनों के बाद ही आप कहाँ जाओगे, नेक्स्ट नंबर स्टेटमेंट पर जाओगे।
अब हम इसका एक एग्जाम्पल प्रोग्राम देखते हैं। Write a program to find whether a number is odd or a even. कि हम क्या करेंगे, सिंपल सा लॉजिक क्या होगा इसका कि एन नाम से हम कोई वेरिएबल लेंगे, उसके अंदर हम क्या करेंगे, डेटा को एंटर करवाएंगे, कोई भी नंबर डाल लेंगे इसके अंदर, उस नंबर को हम चेक करेंगे कि जो भी हम नंबर डाल रहे हैं वो नंबर ओड है या इवन है। कैसे चेक करेंगे, फर्स्टली हम क्या लिखते हैं कोड लिखने के लिए, हैश इंक्लूड आईओ स्ट्रीम। इसके बाद हम क्या लिखेंगे, using name space S T D semicolon. फिर हम स्टार्ट करते हैं मेन फंक्शन को, और मेन फंक्शन का यह हमने कौन सा डेटा टाइप रिटर्न टाइप लिया है, वॉइड। इसके अलावा हम कौन सा ले सकते हैं, इंट मेन भी ले सकते हैं। यहाँ से हमारा क्या हुआ, प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है कि जो भी हम ब्लॉक ऑफ कोड लिखते हैं वो इसी के अंदर लिखते हैं। और क्या है यहाँ पर, सबसे पहले हमने क्या लिया, इंट नाम से इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल लिया एन नाम से। एन क्या करेगा, अब मेमोरी में एक ब्लॉक बना लेगा एन, मेमोरी में एक ब्लॉक बन गया। जैसे ही हम वेरिएबल्स को डिक्लेयर करते हैं एक ब्लॉक बन जाता है मेमोरी में। और ये, ये किस टाइप का है, इसका डेटा टाइप क्या है, इंट है। इंट है तो कितने बाइट का स्पेस लेगा, ये टू बाइट्स का स्पेस लेगा। फिर हमने क्या किया, सी आउट का यूज़ किया और आउटपुट ऑपरेटर का यूज़ किया, और फिर हमने एक स्ट्रिंग को डिस्प्ले करवाया कि एंटर अ नंबर। हमने वेरिएबल डाल दिया कि वेरिएबल ने एक स्पेस बना ली। अब हम यूज़र से कह रहे हैं कि आप क्या करो, एक नंबर को एंटर करो। जैसे हम नंबर को एंटर करेंगे, जो भी हम नंबर एंटर करेंगे वो कहाँ चला जाएगा, एन में चला जाएगा। उसके लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं, सी इन इनपुट ऑपरेटर का यूज़ कर रहे हैं। अब जैसे लेट कर लो कि मैंने नंबर क्या एंटर कर दिया, टेन एंटर कर दिया, तो जैसे ये सी इन में जाएगा तो जो भी एन की वैल्यू होगी जो हमने एंटर करी है वो मेमोरी में जाकर स्टोर हो जाएगी किसी ना किसी एड्रेस पे। जैसे ज़ीरो ज़ीरो वन नाम से एक, अ, एड्रेस है और एन इसका नेम है, इसके अंदर जो वैल्यू है वो क्या स्टोर है, टेन स्टोर है। अब यहाँ से हमारा शुरू होता है लॉजिक प्रोग्राम को सोल्व करने के लिए। If statement हमने ली, if statement के अंदर हमने क्या लिया, कंडीशन ली कि अगर n mod two equals to equals to zero होगा तो क्या है वो नंबर इवन है, अदरवाइज अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो हम किस पे चले जाएंगे, else पे चले जाएंगे। और else में क्या लिखा हुआ है कि नंबर क्या है, ओड है। दो ही चीज़ें हैं, या तो नंबर इवन होगा या नंबर ओड होगा। अब हम करके देखते हैं कि टेन का अगर हम मोड कर रहे हैं टू से तो क्या वो इक्वल्स टू ज़ीरो आ रहा है। देखो हम डिवाइड करेंगे टेन को टू से तो क्या आ रहा है, ये फाइव पर जाता है टेन, टू फाइव का क्या होता है? टेन होता है। ज़ीरो आ गया। अब हमने इसको मोड किया कि कोई भी रिमाइंडर बचा यहाँ पर। रिमाइंडर तो ज़ीरो बचा और वही हमने चेक करना था क्या रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है। आ रहा है तो हम कौन सी वाले स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेंगे? इफ़ स्टेटमेंट को। इफ़ स्टेटमेंट में क्या लिखा हुआ है कि नंबर क्या है? इवन है। अब ये वाली कंडीशन हमारी क्या होगी? एग्जीक्यूट हो गई ट्रू होने पे। तो हम हम क्या करेंगे? एल्स में ना जाकर सीधा कहाँ चले जाएँगे? फ़ंक्शन से बाहर चले जाएँगे, प्रोग्राम से बाहर आ जाएँगे और क्या हो जाएँगे हम? एग्जिट हो जाएँगे। अगर इसके बाद कुछ नहीं लिखा तो एग्जिट होंगे। अगर इसके बाहर आकर कुछ ना कुछ लाइन ऑफ़ कोड्स लिखी है तो हम उसको एग्जीक्यूट करेंगे। अब नेक्स्ट पार्ट इसका हम क्या कर रहे हैं? Nested if statement. अब तक हमने कौन सी वाली statements करी हैं? हमने इफ़ स्टेटमेंट करी, हमने एल्स इफ़ स्टेटमेंट करी, अब हम कर रहे हैं nested if else statement या कहें कि nested if statement. इसके अंदर क्या होता है? The if statement may contain one and more if statement. इसके अंदर क्या होगा कि इफ़ स्टेटमेंट के अंदर भी बहुत सारी इफ़ स्टेटमेंट हो सकती है, वन या वन से मोर, एक या एक से ज़्यादा इफ़ स्टेटमेंट हो सकती है किसके अंदर? इफ़ स्टेटमेंट के अंदर। They are said to be nested. तब हम उन्हें क्या बोलेंगे? nested बोलेंगे, जब एक के अंदर एक से ज़्यादा इफ़ स्टेटमेंट या if else statement होगा। और ये कंपलसरी नहीं है कि जहाँ पर इफ़ है तो उसके साथ हम एल्स स्टेटमेंट का यूज़ करें ही करें। इफ़ के साथ ज़रूरी नहीं है कि else यूज़ होगा, हम सिंपल इफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं nested if else दिखाने के लिए। अब इसका सिंटैक्स देखते हैं हम। सिंटैक्स क्या है? इफ़, इफ़ के अंदर हमने क्या लिखा है? कंडीशन नंबर वन को लिखा है। अगर ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हम किस में जाएँगे? इस सेकंड वाली कंडीशन पर जाएँगे, क्योंकि ये किस ब्लॉक के अंदर लिखा हुआ है? इस, ये इफ़ ब्लॉक के अंदर लिखा हुआ है। और ये वाला ब्लॉक कहाँ पर जाकर बंद है? ये वाला ब्लॉक यहाँ जाकर एंड होता है कि अगर ये इसके अंदर ट्रू में चला गया तो ट्रू में जाने के बाद भी ये कंडीशन को चेक करेगा कि आगे वाली जो कंडीशंस हैं वो ट्रू हो रही हैं या फॉल्स हो रही हैं। लाइट कर लो कि अगर ये ट्रू हो गई, ट्रू होने के बाद वो सेकंड कंडीशन को चेक करेगा। अगर सेकंड कंडीशन भी हमारे पास ट्रू हो जाती है तो कौन से वाली स्टेटमेंट प्रिंट होगी हमारे पास? स्टेटमेंट नंबर वन प्रिंट होगा। अगर ये वाली कंडीशन हमारी हो जाती है फॉल्स तो हमारे पास क्या होगा? इस वाले स्टेटमेंट के अलावा ये वाली स्टेटमेंट प्रिंट होगी, स्टेटमेंट नंबर टू। ये तो वही इफ़ है, इफ़ के अंदर वाली बात कि इफ़ के अंदर जो statements हैं उसके अंदर हमने चेक करा ट्रू होने के बाद भी वो ट्रू हो रहा है या फॉल्स हो रहा है। अगर हमारी पहले ही कंडीशन जो थी हमारे पास इफ़ की, ये ट्रू की जगह फॉल्स हो जाती तो हम डायरेक्ट कहाँ पर आ जाते? एल्स वाले स्टेटमेंट के पास आ जाते। और कौन से वाली लाइन एग्जीक्यूट हो जाती हमारे पास? स्टेटमेंट नंबर थ्री। अब हम डायग्राम के हेल्प से देखते हैं कि डेटा किस वे में फ्लो हो रहा है और कौन सी कंडीशन कब एग्जीक्यूट होगी।
फर्स्टली हम क्या कर रहे हैं, प्रोग्राम में एंटर कर रहे हैं। जैसे हम प्रोग्राम में एंटर करेंगे, हमारे पास कौन से वाली कंडीशन आ रही है, कंडीशन नंबर वन। हम पहले कंडीशन नंबर वन को चेक करेंगे। ये कंडीशन अगर तो ट्रू हो रही है, ट्रू होने के बाद वो दोबारा कंडीशन को चेक करेगा, ट्रू होने के बाद वो ट्रू हो रही है या फॉल्स हो रही है। अगर ट्रू के बाद दोबारा ट्रू हो रही है तो स्टेटमेंट नंबर वन एग्जीक्यूट होगी, अगर ट्रू के बाद फॉल्स हो रही है तो स्टेटमेंट नंबर टू एग्जीक्यूट होगी। ये तो है जब वो ट्रू हो रही है कंडीशन नंबर वन। अगर कंडीशन नंबर वन ही फॉल्स हो जाए तो डायरेक्ट हम कौन से पार्ट पे पहुंच जाएंगे, एल्स वाले में, और एल्स में हमारे पास कौन सी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी, स्टेटमेंट नंबर थ्री। अब चाहे हम ट्रू में जाएं चाहे हम फॉल्स में जाएं, दोनों से ही हमें कहाँ आना है, हमें नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट पर आना है जो इसके बाद लिखी होगी। अगर स्टेटमेंट लिखी है तो नेक्स्ट पर जाएंगे, अगर स्टेटमेंट नहीं लिखी तो एग्जिट हो जाएंगे। इसका हम एक एग्जाम्पल प्रोग्राम देखते हैं। Write a program to find the largest of three, कि तीन नंबर्स हैं हमारे पास, उसके अंदर से हमें लार्जेस्ट निकालना है कि सबसे बड़े वाला नंबर कौन सा है, और यूज़ किसका करना है हमें, nested if statement का। इस प्रोग्राम के लॉजिक को समझने से पहले हम क्या करते हैं, नॉर्मल सा लॉजिक समझते हैं कि इस प्रोग्राम में होगा क्या, कि हमें तीन वैल्यूज़ लेनी है। तीन वैल्यू लेनी है तो हमने क्या कौन सी कौन सी वैल्यू ले ली, ए ले ली, बी ले ली और सी ले ली। तीन वेरिएबल्स हमने ले लिए। ए की वैल्यू को मैंने दिया कि ए की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी है, बी की वैल्यू टेन है और सी की वैल्यू क्या है, थर्टी है। तीनों वैल्यू मैंने एंटर कर दी और यही प्रोग्राम में होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, इनको डिक्लेयर करना है, इनका डेटा टाइप लिखना है और उसके बाद हम क्या करेंगे, हम लेंगे एक एंटर करवाएंगे तीनों को, डिस्प्ले करेंगे सबसे पहले कि एंटर करो आप थ्री नंबर्स को और तीनों के वैल्यू का आप एंटर कर दोगे। कहीं ना कहीं मेमोरी में जाकर ये ए बी सी के नाम से सेव भी हो जाएगा। अब कंडीशन क्या क्या चेक हो रही है हमारे पास वो देखेंगे। Hash include iostream dot H, iostream dot H का हम यूज़ कर रहे हैं, यूजिंग नेम स्पेस लेंगे। फिर हम क्या लिखेंगे, वॉइड मेन, मेन फंक्शन लिया, रिटर्न टाइप लिया वॉइड। अब हमने क्या करा, ए बी और सी तीन वेरिएबल्स लिए और साथ में एक वेरिएबल और लिया बिग के नाम से, जिसका क्या है, डेटा टाइप इंट है। सी आउट से एक स्ट्रिंग को प्रिंट करवाया जिसके अंदर हम क्या प्रिंट कर रहे हैं कि एंटर करो थ्री नंबर्स को। ये क्या होगा, यूज़र को डिस्प्ले होगा स्क्रीन पर कि यूज़र क्या करेगा, उसके बाद ती, तीन नंबर्स को एंटर करवा देगा और वो एंटर कहाँ पर जाकर हो जाएंगे, पहला ए में, दूसरा बी में और तीसरा सी में जाकर एंटर हो जाएगा। अब हमारे पास क्या शुरू हो रहा है, nested if else statement का यूज शुरू हो रहा है। फर्स्टली हम ये चेक करेंगे कि ए बड़ा है, बी बड़ा है या सी।
पहला हम चेक कर रहे हैं कि क्या ए बी से बड़ा है, कि इफ अगर ए बी से बड़ा है तो हम चेक करेंगे क्या यह सी से भी बड़ा है। अगर ये ए बी से बड़ा है और सी से भी बड़ा है तो क्या होगा, दोनों से ही बड़ा है तो क्या वाले कौन कौन सी हमारी कंडीशन प्रिंट हो जाएगी कि ए क्या है, बिगेस्ट है। अगर ए बड़ा नहीं है तो हम क्या करेंगे, बी की कंडीशन को चेक करेंगे कि बी क्या बड़ा है सी से। अगर नहीं है तो वापस कौन सी कंडीशन पर आ जाएंगे हम, else वाली कंडीशन पर। तो यहाँ से हम स्टेटमेंट का एग्जीक्यूट देखते हैं कि किस वे से एग्जीक्यूट हो रहा है ये। इफ किया हमने, इफ हम चेक कर रहे हैं ए को, क्या ए बड़ा है बी से। ए की वैल्यू हमने क्या ली एग्जाम्पल के लिए, हमने ए की वैल्यू ली है ट्वेंटी और बी की वैल्यू क्या ली है टेन। अब ये देखो ये कंडीशन तो हमारी क्या हो गई, ट्रू हो गई। अब ये कंडीशन ट्रू हो गई तो इसके अंदर वाले जो इफ और else हैं हम उन्हें चेक करेंगे कि कौन सी कंडीशन ट्रू हो रही है, कौन सी फॉल्स हो रही है। फर्स्टली हम किस पे जाएंगे, इफ पे। इफ को चेक करेंगे कि क्या ट्वेंटी जो ए की वैल्यू है वो बड़ा है थर्टी से जो सी की वैल्यू है। ये कंडीशन तो क्या हो गई, फॉल्स होगी। तो हम कौन से वाली एग्जीक्यूट होगी यहाँ पर, सी वाली, else वाली कंडीशन प्रिंट होगी। else वाली पे हम चले गए क्योंकि हम क्या हो गई हमारी कंडीशन फॉल्स हो गई। और बिग के अंदर अब कौन सी वैल्यू चली जाएगी, बिग के अंदर अब वैल्यू जाएगी सी की, जो कि क्या है, थर्टी है। अब हमने ये तो चेक किया जो इफ के अंदर if else था। अब हम देखेंगे कि ये कंडीशन क्या हो गई, ट्रू। अगर ये कंडीशन इफ वाली ट्रू हो गई, इसके अंदर वाली कंडीशन हमने चेक कर ली तो हमें क्या मिल गया, मिल गया कौन से हमारे पास बड़ी वैल्यू है, बिग वैल्यू है। अब इसी के अंदर हमें पता लग गया कि कंडीशन ट्रू हो गई है तो else पार्ट तक हमें जाने की ज़रूरत ही नहीं है। अब डायरेक्टली हम क्या करेंगे, बिग की वैल्यू को प्रिंट कर देंगे कि सी आउट करके लार्जेस्ट नंबर कौन सा है हमारा, बिग की वैल्यू को हम प्रिंट कर देंगे, आ जाएगा आंसर थर्टी। अगर बाय चांस मान लो कि ये वाली कंडीशन हमारे पास फॉल्स हो जाती तो अंदर वाली कंडीशंस को हम चेक ही नहीं करते, डायरेक्ट कौन से वाली कंडीशन पे पहुंच जाते हैं हम, else पे। और else के अंदर बी को चेक करते हैं कि क्या बी बड़ा है, बी बड़ा है या सी बड़ा है। अब कौन सी कंडीशन फॉल्स ट्रू होगी हमारे पास, इफ वाली, तो हम कौन सी कंडीशन को प्रिंट कर देंगे, इफ वाली को। का यूज करके हम क्या कर रहे हैं कि लार्जेस्ट नंबर कौन सा है हमारे पास, बिग की वैल्यू को डिस्प्ले कर देंगे। बिग की वैल्यू हमारे पास क्या आई है, थर्टी। बिग की वैल्यू हो गई थर्टी। तो ये है हमारा आंसर, आउटपुट है प्रोग्राम का। Thanks for watching my video.
Videos को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें।